तो बच्चों, आज के इस लेक्चर में हम लोग बात करेंगे पास्कल के नियम के अनुप्रयोग के बारे में। इसमें पहले अनुप्रयोग की हम लोग बात करेंगे जो है द्रव चालित मशीन का सिद्धांत। तो देखिए, इसमें होता क्या है, इसमें हम लोग कम बल लगा करके अधिक भार उठाते हैं। मीन्स हम ये कह सकते हैं हमें बल कम लगाना पड़ता है और वर्क जो है वो ज़्यादा होता है, या कहो कम बल लगा करके अधिक भार उठाते हैं। तो देखिए, इसमें बच्चा होता क्या है, इसमें हम मान लेते हैं कि हमारे पास कोई दो बर्तन है। हमारे पास क्या है, कोई दो बर्तन है। हमने कहा ये हमारा है पहला बर्तन और उसके बाद में ये है हमारा दूसरा बर्तन या कहो पात्र। और इसका नाम हम दे देते हैं, ये हमने कहा बच्चा हमारा एक्स बर्तन है या एक्स पात्र है, और जो दूसरा है इसका नाम क्या है, वाई है। क्या है, वाई है। और इस इनमें पिस्टन लगे हैं। तो बच्चा हमने कहा इसमें जो ये पिस्टन लगा है, ये आपका पिस्टन लगा हुआ है, मान लेते हैं कि ये हमारा क्या है, पिस्टन है। थोड़ा ऐसा कर दें तो लगने लगेगा। ये हमने कहा बच्चा हमारा पिस्टन है, ठीक है। और इस पिस्टन का नाम है P1 और इस पात्र का जो एरिया है वो बच्चा हमने क्या कह दिया, A1 है। पिस्टन P1, पिस्टन पर जो दाब लगता है वो P1, और इधर एरिया क्या है बच्चा, A1 है। ऐसे ही जो दूसरा पात्र है Y, इसका एरिया हमने कहा बच्चा क्या है, A2 है। क्या है, A2 है। और जो इसमें पिस्टन लगा हुआ है, यहाँ पर आप चाहें तो कोई कार वगैरह रख दीजिए, ठीक है। मान लो ऐसा कि कोई कार वगैरह रखी है यहाँ पर, और ये जो बच्चा पिस्टन है, द्वितीय पिस्टन, इस पर जो दाब लगेगा वो हमने क्या कह दिया, P2 है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि A2 जो है, A2, A2 वो A1 से बच्चा क्या है, बड़ा है, यानी कि X का जो एरिया है X बर्तन का वो छोटा है, तो A1 क्या है, छोटा है किससे, A2 से, या कहो A2 का वैल्यू A1 से क्या है, बड़ा है, ठीक है। तो अब जो हमने बनाया है उसका हम लोग माना दाना लिख लेते हैं। तो क्या बच्चा बनाया है, हमने बनाया है <clears throat> कि X और Y क्या है, आप देख रहे हैं दो बर्तन हैं जिनके क्षेत्रफल क्या है A1 और A2, और जिन पर दाब क्या लगे हैं बच्चा मेरा, P1 और P2 लगे हैं। तो लिख लेते हैं कि माना, क्या लिखेंगे, माना एक्स और कौन, वाई, एक्स तथा वाई क्या है, दो बर्तन हैं। एक्स और वाई बच्चा क्या है, दो बर्तन है या बेलन के आकार के हैं, तो यहाँ चाहो बढ़ा दो, दो कैसे हैं लिख देना, बेलनाकार बर्तन है। क्या माना एक्स तथा वाई दो कैसे बेलनाकार बर्तन हैं। क्या है, दो बेलनाकार बर्तन हैं, जिन पर, जिन, जिन के दाब, जिनके दाब P1 व P2 है, या कह दो जिन पर दाब P1 व P2 लगे हैं, कुछ भी कह सकते हो। क्या जिनके दाब P1 व P2 हैं या जिन पर दाब P1 व P2 लगे हैं, आप इस प्रकार से लिख लेना, ठीक है। और इनके जो क्षेत्रफल हैं वो बच्चा क्या है, इनके क्षेत्रफल A1 तथा क्या है A2 है। इनके क्षेत्रफल मेरा बच्चा क्या है, A1 तथा A2 है, ठीक है। और हमने कहा यहाँ पर A2 का वैल्यू जो है वो A1 से क्या है, बड़ा है। A2 का वैल्यू लाल मेरा क्या है, A1 से बड़ा है। अब हम देखेंगे तब पहले पिस्टन, तब, तब पहले पिस्टन, तब पहले पिस्टन, पिस्टन पर दाब, दाब P1। तो दाब वाला अगर लेक्चर आपने हमारा नहीं देखा है तो बच्चा उसे जरूर देख लीजिएगा। तो दाब P बराबर क्या होता था, F अपॉन A। क्या होता था, F अपॉन A। तो यहाँ से बच्चा क्या हो जाएगा, P1 बराबर F1 बटे क्या हो जाएगा, A1, ठीक है। और इसी प्रकार दूसरे पिस्टन पर दाब, अब हम क्या निकालेंगे, दूसरे पिस्टन पर दाब। तो दूसरे पिस्टन पर लाल जब दाब निकालेंगे तो आप देखेंगे यहाँ से यही बन जाएगा P2 बराबर, अब क्या हो जाएगा F2 बटे ये हो जाएगा A2। क्या हो गया, P2 बराबर F2 बटे A2। अब हम समीकरण एक भाग दो हम लोग करेंगे, समीकरण एक भाग दो, और ये P2 था दूसरे पिस्टन के लिए। तो अब एक भाग दो करो तो बच्चा एक क्या है, P1 और बटे P2 बराबर, ये कितना हो जाएगा, F1 बटे क्या चल रहा है, A1, ये हो जाएगा F1 बटे A1 गुणे, ये देखो बच्चा A2 उलट जाएगा तो ये क्या हो जाएगा A2 और बटे में कौन आ जाएगा F2, A2 बटे F2। अब यहां से अगर हम F2 निकालें बच्चा तो F2 ये बटे में है, ठीक है, इधर ले आओ तो किसमें हो जाएगा, गुणे में हो जाएगा। तो आप देखेंगे हम इसे कह सकते हैं कि F2 गुणे ये क्या हो गया P1 बटा P2 बराबर, यहां से हम कहेंगे बचा क्या, ये बचा F1, क्या बचा F1 गुणे इधर से बचेगा A2 बटा बच्चा क्या बना A1, क्या बना A2 upon A1। अब यहीं से हम कह सकते हैं कि F2 बराबर, अब ये हो जाएगा P1 बटा P2 इधर किसमें है बच्चा मेरा, गुणे में है, इधर आएगा तो किसमें हो जाएगा, जब दूसरी साइड भेजोगे पूरा पलट जाएगा, तो इसी को हम कहेंगे कि F1 गुणे A2 बटा A1 और गुणे इधर से क्या हो जाएगा P2 बटा P1, क्या हो जाएगा P2 बटा P1। अब हम क्या करेंगे, पास्कल का नियम लगा देंगे, पास्कल के नियम से, परंतु पास्कल के नियम से, पास्कल, पास्कल के नियम से, तो बच्चा मेरा पास्कल के नियम से P1 बराबर क्या हो जाएगा, P2 बराबर हम कहेंगे P के, क्योंकि वहां पर जब दाब लगता है तो वो क्या होता है, समान रूप में संचरित होता है, तो P1 बराबर P2 बराबर बच्चा किसके हो जाएगा, P के हो जाएगा। अब हम कहेंगे यही बनेगा हमारा, इसके बाद में है देखिए F2 बराबर, यहां से हम लिख रहे हैं F2 बराबर, F2 बराबर, तो ये क्या है F1, F1 गुणे A2 बटा A1 और गुणे बच्चा क्या हो जाएगा, अब P1 बराबर P2 बराबर P, तो P बटा P ये क्या हो गए कैंसिल, तो F2 का वैल्यू अब क्या बचा, अब बचा F1 गुणे A2 बटे बच्चा क्या बचा A2 बटे क्या बचा आपका A2 बटे बचा A1। अब अगर इससे हम देखें तो हमारा बच्चा निष्कर्ष क्या निकला भाई, क्या आया, यह आया F2 बराबर F1 गुणे A2 बटे A1। तो इससे निष्कर्ष क्या निकलता है कि कम क्षेत्रफल वाले पिस्टन पर निष्कर्ष ये निकला, यहां पर लिख रहे हैं कि कम, कम क्षेत्रफल, कम क्षेत्रफल वाले पिस्टन पर, कम क्षेत्रफल वाले पिस्टन पर कम बल लगाकर, कम बल लगाकर, कम बल लगाकर अधिक क्षेत्रफल वाले पिस्टन पर अधिक, अधिक क्षेत्रफल, अधिक क्षेत्रफल वाले पिस्टन, पिस्टन पर, पर अधिक बल अधिक बल ऊपर की ओर प्राप्त किया जा सकता है, प्राप्त किया जा सकता है। तो बच्चा इससे क्या निष्कर्ष निकला, हमने क्या कहा कि कम क्षेत्रफल वाले पिस्टन पर कम बल लगाकर अधिक क्षेत्रफल वाले पिस्टन पर अधिक बल ऊपर की ओर प्राप्त किया जा सकता है। यानी कि हम बल लगाएँगे कम और हमें क्या जो बड़ा वाला पिस्टन है उस पर अधिक बल प्राप्त हो जाएगा, यानी कि कम बल बल लगा के हम कहेंगे काम बहुत बड़ा हो जाएगा। ठीक है बच्चा, तो ये था हमारा बच्चा द्रव चालित मशीन का सिद्धांत। तो तो बच्चों हम आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आया है तो वीडियो को वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। और आज के इस लेक्चर में बस इतना ही, मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।